Hello everyone, this is your master teacher Surabhi Gupta from Vedantu and मेरी कक्षा में आपका स्वागत है। Welcome to today session जहां पर हम लोग करने वाले हैं मिनरल एंड Energy Resources का मैप वर्क। अगर हम ज्योग्राफी की बात करें तो मैप वर्क बहुत जरूरी पार्ट है क्योंकि it it consist of three marks of your board exam syllabus. और ये वाला पार्ट नॉर्मली बच्चे एंड तक छोड़ देते हैं और फिर बहुत रोते हैं क्योंकि उन्हें बहुत मुश्किल लगता है। मैप के लिए मैं बार बार कहूंगी the best way to practice is do your maps. उसको जो है अपनी टेबल के सामने चिपका दो, बार बार उसको देखो और हर दस दिन में प्रैक्टिस करो, तभी आपसे मैप प्रैक्टिस होगा, नहीं तो बहुत पछताओगे। ठीक है, चलो शुरू करते हैं आज का ये सेशन। आप तभी करना अगर आपके सामने एक मैप है और आप मेरे साथ साथ मार्क कर रहे हो, नहीं तो पूरे सेशन का कोई पॉइंट नहीं है, मत ही देखो तो अच्छा है। लाइक कर देना वीडियो को अगर अच्छा लगा एक्सप्लेनेशन और अच्छा लगा मैप पॉइंटिंग, और सब्सक्राइब कर देना चैनल को अगर आप हमारे लाइव वीडियोस में आना चाहते हो और वहाँ क्विज खेलना चाहते हो हमारे साथ। और क्योंकि हमारे चैनल पे class 10 बच्चों के लिए बढ़िया वीडियोज आते हैं, सीबीएसई की लेटेस्ट अपडेट हो, चैप्टर का एक्सप्लेनेशन हो, मैराथन सेशंस हो, हम इंश्योर करते हैं कि एग्जाम से पहले आपके पास ऐसे सेशंस हो जो आपको बहुत हेल्प करे और जब आप बोर्ड एग्जाम के रणभूमि पे उतरो तो आप रेडी हो अपने एग्जाम को देने के लिए। ठीक है, चलो लेट अस बिगिन। ओ हो हो, mind twister game content team ने डाला है, मैथ्स टाइप क्वेश्चन लग रहा है मुझे। ट्राई करेंगे, ट्राई करेंगे। चलो आ, अगर हमने वाटरमेलन को x लिया तो three x is equal to thirty six. अगर हमने वाटरमेलन को x लिया और इसको y लिया, two y is equal to twenty eight है ना, और y minus z is equal to three, ये है क्वेश्चन। तो थ्री एक्स ऐसे ही करते हैं ना इस क्वेश्चन को। X हो गया थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, तो वाटरमेलन हो गया ट्वेल्व। फिर twelve plus two y is equal to twenty eight है ना, two y is equal to twelve minus करो, सिक्स हो गया sixteen, y is equal to eight, y हो गया आठ, और eight minus z is equal to three, z को साइड ले गए तो एट माइनस थ्री फाइव, तो बनाना हो गया फाइव। बताओ क्या ये मैंने सही किया या गलत किया और आपने क्या जवाब दिया? Let me know in the comment section. Now guys, as I told you, इस चैप्टर में ना आपको सबसे पहले क्या करना है कि जो भी आपके माइंस है या जो भी आपको दिया गया है उसका स्टेट लिखना है टेबल में इस तरीके से। ठीक है, मैं ऐसा क्यों कह रही हूँ, क्योंकि ना अगर आप बार बार ये भी देखोगे तो आपको याद रहेगा। उसके अलावा आपके एमसीक्यू जरूर आते हैं from map based questions. For example आ सकता है कि आयरन ओर कुद्रेमुख कौन से स्टेट में लोकेटेड है। अब आपको मैप तो नहीं पता, बट एटलीस्ट ये टेबल याद करके जाओगे तो पता तो होगा कौन से स्टेट में है, राइट। तो कुद्रेमुख जो है कर्नाटका में, it is the second largest peak of Karnataka. बोला जाता था कि यहाँ पर जो आपके सेलर्स होते थे वो कर्नाटका को पहचानते थे because of Kudremukh, है ना। तो यहाँ कर्नाटका में आपका कुद्रेमुख है।
राइट। फिर आपका बेल्लरी है, बेल्लरी में जल्दी से बताओ किस टाइप का आयरन मिलता है, बेल्लरी। फिर आपको बैलादिला छत्तीसगढ़, तो छत्तीसगढ़ में आप आ गए, हॉर्स है ना, वहां पर दो है, दुर्ग और बैलादिला, ठीक है, दुर्ग और बैलादिला, राइट। फिर आया आपका मयूरभंज, ठीक है, यहाँ साफ साफ लिखा है it is in Odisha. तो these are your five. तो गाइस अगेन आपको याद करना पड़ेगा, you know कोई कोई ट्रिक तो नहीं है मेरे पास आपके लिए, बट आप बार बार इसको देखोगे तो आपको याद हो जाएगा, आपको पता भी नहीं चलेगा कब में याद हो गया, ठीक है। अब हम ऑयल फील्ड्स पे आए तो सबसे इजी है दिग्बॉय एंड निहारकटिया। तो नहर कटिया है ना, नहर को काट के, नहर कटिया और डिगबॉय दोनों आसाम में है। अब जो डिगबॉय है उसका नाम डिगबॉय कैसे पड़ा, ये तो काफी इंटरेस्टिंग है कि वहां पर पेट्रोलियम के डिपॉजिट्स थे, रिजर्व्स थे, तो वहां ब्रिटिशर्स जो है लड़कों से डिग कराते थे, बोलते थे डिग बॉय, लड़के डिग करो, Digboi, and that's how the name Digboi come came. फिर आपका नहर कटिया, राइट, तो नहर कटिया आसाम में है, डिगबॉय भी आसाम में है। फिर आपका बाकी जो है यहाँ पर है, it is you know कि या तो गुजरात में है या महाराष्ट्र में है, एंड uh, uh, मतलब क्योंकि वो सी के पास है, राइट। यूजुअली आपको पेट्रोलियम सेडिमेंट्री रॉक्स में मिलता है जो पानी के पास ही होता है। तो कालोल और अंकलेश्वर आपका गुजरात में हो गया, बसेन और मुंबई हाई, मुंबई हाई में जहाँ रिलायंस पेट्रोल निकालता है, दैट इज इन महाराष्ट्र या नियर महाराष्ट्र। ये तो ईजी था, है ना। अब हम कोल माइंस पे आए। कोल माइन सिर्फ चार है और आपको पता है कि हमारा ज्यादा से ज्यादा कोल सिर्फ चार स्टेट्स में सीमित है, झारखंड, उड़ीसा, तमिलनाडु एंड वेस्ट बंगाल, राइट। तो यहाँ पर आप देखोगे तमिलनाडु में नेवली है, आपने पढ़ा था कि तमिलनाडु में जो लो क्वालिटी कोल है वो पाया जाता है, पर उससे इलेक्ट्रिसिटी बनती है, that is in Neyveli Tamil Nadu, right. फिर आया आपका Bokaro which is in Jharkhand, ये छोटा सा झारखंड है, राइट। फिर आया आपका तलचर विच इज उड़ीसा और Raniganj which is in West Bengal. Clear? अब आते हैं तीन, तीन है आपके न्यूक्लियर पावर प्लांट्स। तो नारोरा यूपी में है, नारोरा जो यूपी वाले उनको शायद पता होगा ये नाम। फिर आया, अच्छा चार है क्या, अच्छा सॉरी चार है। फिर आया आपका तारापुर। नो गाइस, तारापुर नाम से ही लग रहा है कि महाराष्ट्र का होगा, जैसे ताराबाई शिंदे है ना, तो तारापुर महाराष्ट्र में है। फिर ककरापर गुजरात में है, खाकरा खाते हैं ना खाकरा, तो ककरापर आपका गुजरात में। एंड कलपक्कम, कलपक्कम नाम से ही लग रहा है तमिलनाडु का, कलपक्कम उत्तपम कलपक। यार देखो आपको ना अपने आप कोई ऑफेंस नहीं दे रहे हो किसी को, अपने तरीके से याद करना है। तो खाकरा गुजरात, कलपक काखरा, काखरा पर बोल दिया। तारापुर मैं ताराबाई शिंदे से याद रखती हूँ। नारोरा क्योंकि मैं यूपी में रह चुकी हूँ तो मुझे याद रहता है। कलपक्कम मुत्तपम करके मैं तमिलनाडु याद करती हूँ। तो you have to find your own ways to remember, ठीक है। अब हम आते हैं थर्मल पावर प्लांट पे। तो सिंगरौली मध्य प्रदेश जो है वहां पर सिंगरौली है which is a thermal power plant. और रामनु, रामगुंडम जो है it is in Telangana, Ramagundam है ना। And then you have Namrup which is in Assam, ठीक है। तो दिग्बॉय, नामरूप, नहरकटिया ये सब वहीं पर है आसाम में। Thermal power plant you know it मतलब कोल से बनता है, इसीलिए भी नामरूप वहां पर है, ठीक है। जहां पर आपके पास पेट्रोलियम भी है, उसका मतलब कोल से भी वहां इलेक्ट्रिसिटी बनती होगी। Right, so guys these are all the maps of mineral mineral and energy resources. इसके ऊपर हम और क्वेश्चंस कर सकते हैं आइडेंटिफिकेशन के, but there is still time for that. इसका पीडीएफ मैं टेलीग्राम चैनल पे डालूंगी and I will be posting you know more stuff on my own Instagram. So make for make sure कि मम्मी पापा के अकाउंट से ही फॉलो कर लो और वहां से बात जरूर करना मेरे साथ। Surabhi underscore nerd alert, that's it. Like कर देना वीडियो को, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, सब्सक्राइब कर दो चैनल को। मिलते हैं अगले सेशन में। अच्छा, मैंने मिनरल एंड Energy Resources का चैप्टर भी करा दिया है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, नहीं देखा है जरूर देख लेना। Bye bye.